दोस्तों यार इस वीडियो में सीधे मुद्दे की बात करने वाले, विदाउट एनी बकवास शुरू करते हैं आज का वीडियो। आने वाले 2-3 महीने में नए electric scooter इंडियन मार्केट में कौन से आने वाले हैं इसके ही बारे में बात करेंगे। स्टार्टिंग इसकी 90,000 से शुरू होने वाली है, 333 किलोमीटर तक रेंज मिलेगी, LFP battery, LG CMS cells इसमें यूज होने वाले हैं एंड कई सारे ब्रांड जो है ट्रस्टेड कंपनी की upcoming electric scooter आने वाली है। सो आने वाले टाइम में कोई अगर आप ईवी लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो जरूर से जरूर इस वीडियो को देखना। So without any waste time शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले सभी ब्रांड के बारे में हम स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। ये कुछ पॉइंट हम कवर करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले 5 नंबर पर जो ब्रांड है वो एक ट्रस्टेड ब्रांड है, लेकिन कई सारे फ्रेंड्स को इस नई upcoming electric scooter के बारे में पता नहीं है, क्योंकि कंपनी ने रिसेंटली कुछ ही हफ्तों पहले इसको अनवील करने का प्लानिंग कर दिया है। बजाज कंपनी की तरफ से नया मॉडल जो है दिवाली तक कंपनी इसको शोकेस करने का प्लानिंग कर रही है। जी हाँ दोस्तों, ये मैं ऐसे ही नहीं बोल रहा हूँ, इसका इन्विटेशन भी आ चुका है। एंड सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि यार बजाज कंपनी की तरफ से Chetak Electric scooter को छोड़कर दूसरी नए लुक की electric scooter आने वाली है, क्योंकि बजाज जो है एक बहुत ही बड़ा ब्रांड बन चुका है एंड ओला को भी इन्होंने पिछले महीने टक्कर दिया था। सो हम बात करें नए बजाज के प्रोडक्ट के बारे में, सो डेफिनेटली इसका जो लुक रहेगा वो कंप्लीटली थोड़ा सा चेंजेस रहेगा। डिस्प्ले की बात करें तो डिस्प्ले में थोड़े से चेंजेस देखने को मिलेंगे। मोटा मोटा आप यहाँ पर बोल सकते हो कि यार नए जनरेशन कुछ electric scooter दिखने वाली है। सो दिवाली में इनका इवेंट रहने वाला है जिसमें कंपनी कुछ अपडेट यहाँ पर बताएंगी, लाइक इसका लुक्स में क्या क्या चेंजेस देखने को मिलेंगी, नई बैटरी जो है इसमें ऐड होने वाली है। सो डेफिनेटली वारंटी जो है वारंटी भी यहाँ पर इंक्रीज होगी। अप्रोक्सली आप यहाँ पर बोल सकते हो कि यार 8 साल तक की भी वारंटी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, क्योंकि सभी ब्रांड प्रोवाइड कर रहे हैं तो इनको भी प्रोवाइड करना पड़ेगा। नए जनरेशन की मोटर रहेगी, इसमें 85 kmph तक स्पीड देखने को मिलेगा एंड कई सारे लुक्स में चेंजेस देखने को मिलेंगे। ऑलरेडी बजाज ने टेस्टिंग करते टाइम एक फोटो भी सामने आई थी, सो चांसेस है कि इस मॉडल को कंपनी शोकेस कर सकती है, क्योंकि आने वाले टाइम में काफी ईवी जो है सभी ब्रांड प्रोवाइड करने वाले हैं। और अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो अप्रोक्सली इसकी प्राइसिंग 1,20,000 से लेकर 1,25,000 तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और इस बजाज electric scooter को दिवाली के बाद इंडियन मार्केट में लॉन्च कर सकती है। एंड सबसे पहले इंफॉर्मेशन आपको दी है तो यार फटाफट से लाइक कर दो इस वीडियो को। बात करते हैं नेक्स्ट electric scooter के बारे में। 4 नंबर पर है ब्रिस्क ईवी। ये ब्रांड जो है लास्ट स्टेज पर है, पूरी तरह से कंप्लीट इन्होंने टेस्टिंग भी की है। कुछ दिन पहले इन्होंने इवेंट में भी शोकेस किया था और काफी बार ये electric scooter शोकेस हो चुकी है। अभी तो यहाँ पर वेट कर रही है लॉन्चिंग का। सबसे पहले इसमें LFP battery मिलेगी, रिमूवेबल बैटरी मिलेगी। दो मॉडल में ये आने वाली है, Origin and Origin Pro. Origin जो मॉडल रहेगा उसमें 175 किलोमीटर की रेंज मिलेगी, 65 kmph का स्पीड मिलेगा, जिसमें बेल्ट ड्राइव की मोटर देखने को मिलने वाली है। एंड दोनों ही मॉडल में आपको LFP battery मिलेगी, लेकिन स्टार्टिंग के मॉडल में आपको फिक्स बैटरी मिलने वाली है। एंड फीचर्स की बात करें तो ओरिजिन मॉडल में फीचर्स थोड़े से कम मिलेंगे, लेकिन अगर आप ओरिजिन प्रो में जाते हो तो उसमें आपको 85 kmph का स्पीड मिलेगा, उसमें भी आपको बेल्ट ड्राइव की मोटर देखने को मिलेगी। रेंज इसमें जो है सबसे ज्यादा रेंज कंपनी क्लेम कर रही है, 333 किलोमीटर की रेंज इंडियन मार्केट में first time brisk EV provide करने वाला है। इसमें आपको 1 fix and 1 removable battery मिलने वाली है एंड दोनों ही मॉडल में LFP battery रहेगी, लेकिन इसमें जो 7 इंच डिस्प्ले है उसमें आपको भर भर के फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। अगर हम पावर की बात करें, ग्रेडेबिलिटी की बात करें तो 18 डिग्री की ग्रेडेबिलिटी देखने को मिल जाती है। सो डेफिनेटली काफी पावरफुल मोटर रहने वाली है। कंपनी ने लुक्स को अनवील नहीं किया है, लेकिन इनका कहना है कि इंडियन मार्केट में फर्स्ट टाइम हम जो है हायर रेंज वाला मॉडल लॉन्च करने वाले हैं एंड अच्छे प्राइस में भी देखने को मिलेगा। अगर हम प्राइसिंग की बात करें, स्टार्टिंग वाले मॉडल की प्राइसिंग हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 1,10,000 से लेकर 1,20,000 तक, जिसमें 175 किलोमीटर की रेंज मिलेगी। एंड सेकंड वाला मॉडल जिसमें 333 किलोमीटर की रेंज मिलेगी, उसकी प्राइसिंग 1,50,000 से लेकर 1,55,000 तक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि नया ब्रांड है, ज्यादा प्राइसिंग नहीं रखेगा एंड आने वाले 2-3 महीनों में ये भी electric scooter इंडियन मार्केट में लॉन्च हो सकती है। अभी बात करते हैं नेक्स्ट electric scooter के बारे में। नेक्स्ट electric scooter है rivot Nx 100। Already आप सभी को तो पता ही है, काफी वीडियोस में हमने इसको कवर किया है, लेकिन सबसे पहले कमेंट आते हैं कि यार काफी टाइम हो गया लॉन्च करके, क्या है अपडेट, कब तक आएगी। तो गाइस देखो यार, नया स्टार्टअप है, बैंगलोर बेस्ड कंपनी है, दिवाली तक नए इनकी डीलरशिप वगैरह ओपन हो सकते हैं एंड आने वाले 2-3 महीनों में ये कई सारे स्टेट में इनके नए शोरूम को ओपनिंग कर सकते हैं। सबसे अट्रैक्टिव पॉइंट इस electric scooter में है LFP battery, plus इसमें ऑक्सिलरी यूनिट मिलता है जिसमें इमरजेंसी बैटरी होती है। 10 से 15 किलोमीटर आप मेन बैटरी में दिक्कत आने के बाद इसको यूज कर सकते हो। और 90,000 से इनकी प्राइसिंग शुरू होती है जो कि 1.5 लाख के ऊपर जाती है, बट फिर भी 90,000 में आपको 100 किलोमीटर की रेंज मिलेगी। PMSM की मोटर देखने को मिलने वाली है, सो मोटर एंड बैटरी भी आपको अच्छे क्वालिटी की मिलेगी एंड सबसे हटके इन्होंने लुक दिया है। और जल्दी हम इसका डिटेल रिव्यू भी करने वाले हैं, इन्विटेशन वगैरह भी आएगा तब हम इसको पूरी तरह से कम्प्लीटली टेस्टिंग वगैरह करने वाले। उसके लिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑल कर दो एंड इस वीडियो का लाइक का टारगेट 2000 भी गाइस कंप्लीट कर दो। काफी मेहनत से वीडियो आपके लिए बनाते हैं तो लाइक तो बनता है। बात करते हैं अभी नेक्स्ट electric scooter के बारे में। 2 नंबर पर है गोगोरो इलेक्ट्रिक। गाइस यार गोगोरो इलेक्ट्रिक भी एक ऐसी electric scooter ब्रांड है जो कि इंडिया के बाहर टॉप 1 पर जो है सेलिंग करती है। जैसे कि इंडियन मार्केट में ओला इलेक्ट्रिक जो है काफी टॉप पर थी। गोगोरो के पास फंडिंग का कोई इशू नहीं है, फटाफट से कहां पर भी ये चार्जिंग नेटवर्क वगैरह अवेलेबल करने वाली है। 6 सेकंड में आप जो फुल चार्ज वाली बैटरी ले सकते हो और रेंज की झंझट ही नहीं होने वाली है। 6 सेकंड में डबल रेंज आप यहाँ पर कर सकते हो। और कंपनी का कहना है कि 3000 साइकिल इसमें जो है बैटरी के देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर आप ओनली स्कूटर भी लेते हो तो यार बहुत ही कम प्राइस में आपको electric scooter मिल सकती है। अभी बात करते हैं इंडियन मार्केट में कब लॉन्च होगी, तो फाइनली ये जिप्पी ब्रांड के साथ अभी तक इन्होंने पार्टनरशिप कर दी है, जो कि दिल्ली में डिलीवरी बॉय को यहाँ पर ये प्रोवाइड की है। सो इंडिया में तो गोगोरो आ चुका है, लेकिन कस्टमर के लिए ये जल्दी अवेलेबल देखने को मिलेगी। शुरुआती की मैन्युफैक्चरिंग महाराष्ट्र में होने वाली है, ऐसा कंपनी ने कुछ पहले अपडेट में बताया था। फीचर्स की बात करें तो नॉर्मल डिस्प्ले एंड बड़ा डिस्प्ले दो टाइप्स के आपको डिस्प्ले देखने को मिलेंगे। लुक्स की बात करें तो लुक्स इनके पास काफी है, काफी स्कूटर जो है गोगोरो प्रोवाइड करता है। लेकिन अभी बात आती है कि यार इंडिया में कौन से मॉडल को ज्यादा कस्टमर देखते हैं, पसंद करते हैं, उस मॉडल पर ये काम करेगी। सो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, लेकिन जो गोगोरो electric scooter में बात है वो आपको ओला इलेक्ट्रिक से भी बेटर देखने को मिल सकती है। अगर हम प्राइसिंग की बात करें तो सेम प्राइसिंग जैसे ओला इलेक्ट्रिक प्रोवाइड करता है वैसे ही आपको स्टार्टिंग वाला मॉडल अंडर 1 लाख रुपए से शुरू होगा, 1,20,000 तक जा सकता है। एंड रेंज जो आपको 100 किलोमीटर से लेकर 250 किलोमीटर तक आपको रेंज वाले मॉडल इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकते हैं। सो गाइस चलिए भी बात करते हैं नंबर 1 electric scooter के बारे में, जिसके लिए यार काफी दिन से हम भी वेट कर रहे हैं एंड आप भी वेट कर रहे होगे। The mostly trusted company Honda electric, इस कंपनी ने अभी कंफर्म कर दिया है कि यार हम होंडा की Activa electric को इंडियन मार्केट में 2025 के स्टार्टिंग में लॉन्च करेंगे, लेकिन 2024 के एंडिंग तक इसके कई सारे अपडेट आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। सो डेफिनेटली ये भी electric scooter जो है आने वाले कुछ ही महीनों में देखने को मिलेगी और मैं कई सारे वीडियोस में इसको कवर करता हूँ। अगर आप रेगुलर व्यूअर्स हो तो आप सभी को पता ही होगा, क्योंकि सबसे पहले यार स्वैपेबल बैटरी मिलेगी। गोगोरो जैसा इसमें आपको स्वैपिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। कुछ ही सेकंड में आप जो फुल चार्ज वाले बैटरी लेकर जा सकते हो। सिंगल बैटरी में आपको 140 किलोमीटर की रेंज मिलने वाली है। इसमें LG CMS के सेल्स इन्होंने यूज किए हैं, पैनासोनिक एंड LG के सेल्स इसमें यूज हो गए, जिसमें कम से कम 10 साल तक तो आपको वारंटी देखने को मिलने वाली है, क्योंकि कंपनी खुद मैन्युफैक्चर करती है इस बैटरीज को। एंड अगर हम मोटर की बात करें तो मोटर इसमें जो है खुद की मोटर यहाँ पर देखने को मिलने वाली है, जिसमें 80 से लेकर 90 kmph का स्पीड देखने को मिलेगा। अगर हम फीचर्स की बात करें तो फीचर्स भी इसमें देखने को मिलेंगे। 7 इंच का डिस्प्ले मिलेगा, मेटल बॉडी electric scooter में देखने को मिलेगी, फ्रंट लुक भी इसका काफी अट्रैक्टिव है एंड इंडिया के बाहर ये जो है लुक काफी सेल होता है। सो डेफिनेटली जो इंडियन मार्केट में होंडा अपने फर्स्ट electric scooter को जो लेकर आएगा वो यही लुक लेकर आएगा और तबाही करने वाला इंडियन मार्केट में अगर ये लुक जो है अच्छे प्राइस में होंडा प्रोवाइड करता है। लेकिन बात आती है कि यार कब से हम वेट कर रहे हैं, लेकिन यार होंडा इलेक्ट्रिक जो है डिलाई कर रहा है। सो गाइस देखो यार 2025 में स्टार्टिंग में 100% लिए कंफर्म ईवी है एंड आपके लिए सबसे Best Electric scooter मेरे हिसाब से तो होने वाली है। 10 साल तक के लिए गाइस आप भूल जाओ कि यार प्रॉब्लम्स वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप आने वाले टाइम में ईवी लेने का प्लानिंग कर रहे हो तो आप होंडा की तरफ जा सकते हो। अगर हम प्राइसिंग की बात करें सो अप्रॉक्सली TVS, Bajaj and Hero MotoCorp की जो विडा है उसके आसपास इसकी प्राइसिंग देखने को मिलेगी। 1,30,000 से लेकर 1,35,000 तक एक्सपेक्ट कर सकते हो। लेकिन जो Activa EV में बात है वो दूसरी ईवीज में नहीं मिलेगी एंड मैं रिकमेंडेड करता हूँ कि यार आपको होंडा की Activa EV के लिए वेट करना ही पड़ेगा। सो गाइस इन पांचों में आपको कौन सी बेस्ट लगी एंड क्यों लगी कमेंट में जाकर जरूर से जरूर बताइए। ये था कुछ आज का वीडियो एंड जल्दी हम गाइस टॉप 10 अपकमिंग ईवीज के बारे में बात करने वाले हैं। उसके लिए आपको 2000 लाइक्स का टारगेट इस वीडियो का कंप्लीट करना पड़ेगा। तो चलिए यार मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में।